Hi guys, welcome back to my channel thatglamupqueen. So guys, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ DIY ubtan, जिसकी हेल्प से आप अपनी स्किन को वाइट एंड ब्राइटन बना सकते हैं, glowing बना सकते हैं और यंग बना सकते हैं। सो गाइस, अगर आपकी शादी होने वाली है तो आप कम से कम एक महीने पहले इस उबटन को ज़रूर ट्राई करना शुरू कर दीजिए। इससे आपकी स्किन वाइट एंड ब्राइटन होगी और शादी वाले दिन आपका जो चेहरा है वो चमकदार होगा, गोरा होगा और आप सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल नज़र आएंगी। सो गाइस, इस उबटन को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। मैंने इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो सारे किचन में अवेलेबल होते ही हैं। सो गाइस, अब बात करते हैं कि इस उबटन को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। सो गाइस, इसको बनाने के लिए हमें कुछ ही इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी जो हमें किचन में ईजिली मिल जाएंगे। सो गाइस, इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको ज़रूरत होगी ग्राम फ्लोर की, यानी बेसन। बेसन के बाद हमें चाहिए होगा राइस फ्लावर यानी चावल का आटा। सो गाइस, चावल का आटा हमारी स्किन को वाइट एंड ब्राइटन करेगा और glowing बनाएगा। चावल के आटे के बाद हमें चाहिए होगा चंदन पाउडर। सो गाइस, अगर आपकी स्किन में एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है, दाग धब्बों की प्रॉब्लम है, तो चंदन पाउडर उन सारी प्रॉब्लम्स को दूर करेगा। उसके बाद हमें चाहिए टर्मरिक पाउडर। सो गाइस, उबटन बना रहे हैं और टर्मरिक का यूज़ ना हो तो ऐसा हो नहीं सकता। सो गाइस, टर्मरिक भी हमारी स्किन को वाइट एंड ब्राइटन करेगी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन में इंस्टेंट निखार आए तो आप कॉफ़ी पाउडर यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर कॉफ़ी पाउडर यूज़ कर रही हूँ। और लास्ट इंग्रेडिएंट मैं इसमें यूज़ करूँगी रॉ मिल्क यानी कच्चा दूध। सो गाइस, अब बात करते हैं कि अब हमें DIY ubtan को किस तरीके से बनाना है। सो गाइस, इसको बनाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको एक क्लीन बोल लेना है जिसमें आप कम से कम एक से डेढ़ चम्मच बेसन ऐड कर लीजिए यानी ग्राम फ्लोर। सो गाइस, बेसन अगर आपकी स्किन में एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है, पिगमेंटेशन है, दाग धब्बे हैं, तो ये सारी प्रॉब्लम्स दूर होगी। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूंगी एक चम्मच चावल का आटा। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूंगी एक चम्मच चंदन पाउडर और आधा चम्मच ऐड करूंगी coffee powder. Coffee powder add करने के बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि सारी चीज़ें एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाएं। सो गाइस, करवा चौथ भी आने ही वाला है तो आप कम से कम एक महीने पहले इसे भी ट्राई करना शुरू कर दीजिए। करवा चौथ वाले दिन आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा glowing नज़र आएंगी और आप सबसे ज़्यादा आपका जो चेहरा है वो निखरा हुआ नज़र आएगा। उसके बाद मैं इसमें एक चौथाई चम्मच टर्मरिक पाउडर ऐड करूंगी यानी हल्दी पाउडर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और मैं इसमें आखिरी इंग्रेडिएंट जो ऐड करूंगी वो है रॉ मिल्क यानी कच्चा दूध। आप इसमें धीरे-धीरे तीन से चार चम्मच कच्चा दूध ऐड कर लीजिए ताकि आप एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर सकें। सो गाइस, ऐसा नहीं है कि आपकी शादी होने वाली है या फिर करवा चौथ है आप तभी इसे यूज़ कर सकते हैं, आप इसे रेगुलर बेसिस पर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी शादी नहीं भी होने वाली है तो ये उबटन आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और इफेक्टिव है। मैंने इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं आपकी स्किन के लिए और सारे ही आपको किचन में ईजिली मिल जाएंगे।
सो गाइस, आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आप देख सकते हैं कि मेरा जो DIY उपटन है वो एकदम रेडी हो चुका है। बहुत ही अच्छे से स्मूथ पेस्ट तैयार हो गया है इसका। सो गाइस, अब बात करते हैं कि इसे किस तरीके से यूज़ करना है। सो गाइस, इसको यूज़ करने से पहले आपको अपना फेस अच्छे से वॉश कर लेना है। और गाइस, इस DIY उपटन को बनाना बहुत ईजी है, आप देख ही चुके हैं। और इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट यूज़ किया वो मैंने बहुत ही ज़्यादा नेचुरल है आपकी स्किन के लिए। सो गाइस, अब इसे यूज़ करने से पहले आपको अपना फेस अच्छे से वॉश कर लेना है ताकि आपकी स्किन से सारी डस्ट डर्ट रिमूव हो जाए। और उसके बाद आप इसे ब्रश की हेल्प से, अपने हैंड्स की हेल्प से अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर लीजिए। सो गाइस, ये DIY उपटन आपके फेस के लिए नहीं, पूरी बॉडी के लिए है। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने अपनी नेक पर भी अप्लाई कर सकते हैं, अपने लेग्स पर भी, अपने हैंड्स पर भी। सो गाइस, पुराने टाइम में हमारी दादी नानी के बाद मार्केट के कोई भी प्रोडक्ट्स नहीं होते थे अपनी स्किन को निखारने के लिए। सो वो हमारी जो दादी नानी है वो अपनी स्किन को निखारने के लिए उपटन का ही यूज़ करती थी, क्योंकि उपटन बहुत ही ज़्यादा नेचुरल है, हमारी स्किन पर कोई भी हार्म नहीं होगा इससे और हमारी स्किन वाइट एंड ब्राइटन होगी। सो गाइस, देखिए इस तरीके से आपको अपने पूरे फेस पर इसे अप्लाई कर लेना है और उसके बाद आप चाहते हैं कि आप इसे अपने लेग्स पर, अपने हैंड्स पर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपने हैंड्स पर भी इसे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। सो गाइस, ये उपटन बहुत ही ज़्यादा नेचुरल है। अगर आपको इसके 100% रिजल्ट चाहिए और आपकी शादी होने वाली है तो कम से कम एक महीने पहले आप इसे ट्राई करना शुरू कर दीजिए। सो गाइस, इसको अप्लाई करने के बाद आपको कम से कम 3 से 4 मिनट तक अच्छे से अपनी फेस की, अपने हैंड्स की मसाज करनी है। देखिए इस तरीके से आप अपने पूरे फेस की, हैंड्स की मसाज कर लीजिए। 3 से 4 मिनट तक आपको अपने फेस की मसाज करनी है। सो गाइस, अच्छे से मसाज करने के बाद आपको इसे कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही सूखने के लिए छोड़ देना है। सो गाइस, मैंने यहाँ पर इसे सूखने के लिए छोड़ दिया है और उसके बाद आपको अपना फेस अच्छे से वॉश कर लेना है। सो गाइस, मैंने यहाँ पर अपना फेस अच्छे से वॉश कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इसके पहले ही यूज़ से मेरी स्किन कितनी ज़्यादा क्लियर नज़र आ रही है, कितनी ज़्यादा शाइन नज़र आ रही है। सो गाइस, आप इस DIY उपटन को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको इसके बेस्ट रिजल्ट्स चाहिए तो कम से कम अगर आपकी शादी होने वाली है तो एक महीने पहले आप इसे ट्राई करना शुरू कर दीजिए। और करवा चौथ भी आने वाला है तो इस उपटन को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। करवा चौथ वाले दिन आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा glowing, वाइट एंड ब्राइटन नज़र आएगी और आप सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल नज़र आएंगी।
मैंने इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो बहुत ही ज़्यादा नेचुरल है और आपकी स्किन को कोई हार्म नहीं पहुंचाएंगे। और मार्केट का महंगे महंगे फेशियल कराने के बजाय आप इस नेचुरल उपटन को ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको इस उपटन के कितने ज़्यादा बेनिफिट्स मिले। सो गाइस, आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं मिलूंगी आपको अगली नई वीडियो के साथ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Bye bye, take care.